Hello viewers, I Doctor S B K Lal welcome you all in my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि डॉक्टरी से संबंधित और इलाज से संबंधित साथ ही विभिन्न तरह, विविध तरह के दवाओं के बारे में मैं जानकारी इस पर देता रहता हूँ, आप तक पहुँचे। आज हम लेकर के आए हैं एक केस स्टडी ऑफ Lachesis. हमारे एक मित्र हैं, प्लस टू में टीचर हैं, विद्वान शिक्षक हैं अकाउंटेंसी के, मनोज तिवारी। तो उनके पिताजी का इलाज मेरे सुपरविजन में चल रहा था, तो वो हाई ब्लड प्रेशर से सफ़र कर रहे थे। तो मैंने उनको सलाह दी कि अर्निका तीस पावर में खाली पेट लिया जाए, तो ले रहे थे और उनका सब चीज़ ठीक ठाक चल रहा था। इसी दरमियान क्या हुआ कि एक बार उनको मतलब बीपी हाई हो माने हो गया और साथ ही पसीना आने लगा। सुबह का समय था और उनके पिताजी मतलब पचपन वर्षीय एक गवर्नमेंट एम्प्लाई हैं, तो बहुत ही सज्जन आदमी हैं। तो वो चाह रहे थे कि मतलब किसी को रात में क्यों कष्ट दिया जाए, तो किसी को बताए नहीं। साथ ही मैंने उनको, उनके लिए एक दवा Lachesis 200 बताया था कि इमरजेंसी अगर ऐसा कभी पड़ जाए, जबकि बीपी बहुत हाई हो जाए, तो इस दवा को दे सकते हैं। तो अचानक सा उन, उनको, उनके सीना में दर्द होने लगा और कुछ पसीना सब आ गया। अब वो इस स्थिति में नहीं थे कि उठ कर के किसी को बोलें। और शुरू शुरू में तो जब हल्की तबीयत ख़राब थी तो वो किसी को परेशान नहीं, किसी को परेशान नहीं करें, इस व्यू से उन्होंने किसी को नहीं कहा। लेकिन बाद में स्थिति जब बहुत बिगड़ गई तो अब क्या करें वो, लेकिन संजोग से उनके टेबल पर वो दवा इमरजेंसी वाली दवा रखी हुई थी Lachesis, तो उन्होंने एक खुराक Lachesis ले लिया। आ, लेते ही उनको कुछ रिलीफ महसूस हुआ। आ फिर कुछ देर के बाद फिर वो एकदम नॉर्मल हो गए, सामान्य हो गए। उनके घर में बीपी का मशीन भी रहता है, तो बीपी के मशीन से उन्होंने उनके बीपी की जांच की गई और सारा कुछ सही रहा। आ बाद में फिर बहुत दिन तक उनका, उनको कभी हाइपरटेंशन नहीं हुआ। और वो अर्निका अमाउंट सुबह में तीस पावर में प्रतिदिन पाँच से सात बूंद लेते हैं जब फ्रेश होकर के आते हैं, और बहुत ही उसका अनुकूल प्रभाव रहा।
तो मुख्य रूप से उनको यही दवाई दी जाती है, अर्निका माउंट तीस पावर में प्रतिदिन फ्रेश होने के बाद एक ही खुराक लेने से उनका बहुत अच्छा रहता है। कभी कभी मैं कहता हूँ ज़रूरत पड़ने पर कि शाम में भी एक खुराक लिया जाए, तो ये बहुत ही उनके लिए अच्छा सिद्ध हुआ है। और बीच में कुछ दिन मैं उनको अर्निका के अलावा जो मदर टिंचर है, बहुत ही प्रचलित मदर टिंचर है, रोल्फिया सर्पेंटिना क्यू और अर्जुन क्यू, उसको भोजन के बाद देने लगा। और भोजन से पहले मैंने कहा कि क्रेटगस लीजिए क्यू पावर में भोजन से पहले दस बूंद, और भोजन के बाद मैंने कहा कि रोल्फिया और टर्मिनेरिया अर्जुन क्यू का दस दस बूंद मिला करके भोजन के बाद लें। तो उनको जो मेडिसिन दिया जाने लगा वो था अर्निका सुबह में ले रहे थे फ्रेश होने के बाद, फिर भोजन से पहले उनको क्रेटगस लेने की सलाह दी गई और भोजन के बाद रोल्फिया और टर्मिनेरिया अर्जुन क्यू। इस तरह उनका बीपी मैनेजमेंट हो गया। आज ये इस घटना के लगभग तीन चार वर्ष हो चुके हैं, फिर कभी वो शिकायत नहीं हुई कि उनको Lachesis लेना पड़े। तो हम देख सकते हैं कि Lachesis ने कितना कमाल दिखाया। लेकिन मैं बार बार एक विनम्र अनुरोध आपसे करना चाहता हूँ कि चैनल देख करके या केस स्टडी देख करके ये दवा नहीं लें। इस चैनल के माध्यम से और इस दवा के माध्यम से बतलाना चाह रहा हूँ कि कितना प्रभावशाली दवा है ये Lachesis. लेकिन Lachesis एक ख़तरनाक भी दवा है, इसको दोहराया नहीं जाता है। ये एक जब इमरज इमरजेंसी हो जाए, मेडिकल इमरजेंसी का सिचुएशन हो, तो उसमें ये दवा जान बचा सकती है। तो अगर उचित है कि मतलब हम ये इस चीज़ का ध्यान रखें कि अगर इमरजेंसी हो तो हम इसको ले सकते हैं, लेकिन इसको हम रूटीन वे में इस दवा को नहीं ले सकते हैं। इसके अलावा स्टडी हुआ है कि अगर मतलब हाँ अटैक हो गया हो या मतलब बहुत परेशानी रह रही हो, बीपी कम नहीं हो रहा हो, तो और और ओल्ड एज का मामला हो, सिस्टोलिक और डायसिस्टोलिक प्रेशर में अगर अंतर रह रहा हो, तो कुछ दिन तक Lachesis 200 पावर में सुबह शाम और बेराइटा म्यूर 30 पावर में दोपहर रात देने से ये बीपी का मैनेजमेंट बहुत अच्छा हो जाता है। लेकिन मैं फिर कहना चाहूँगा कि Lachesis एक ख़तरनाक दवा है, तो शुरू के केस में नहीं दें और कुशल जो चिकित्सक हैं उनके निर्देशन में अगर उनकी अनुमति हो तो दे सकते हैं। अब ये काम कैसे करता है, तो इसमें अगर क्लोटिंग वगैरह सब हो जाता है तो उसको ये घुला देने की क्षमता भी है इस दवाई में। तो इस हिसाब इस तरह।